फरवरी महीने में ज्यादा से ज्यादा अगर कमाना है तो आप भिंडी का खेती जरूर करें भिंडी का खेती से आप 4-5 लाख हराम से कमा लिजेगा और भिंडी ऐसा है एक फसल जो 100 रूपे, 1500 रूपे के जी के हिसाब से जब फरवरी का महीना खुब पीक पे जाएगा और एक एकर भी लगा सकते हैं लेकिन ईसका एक काम आपको करना होगा, दो चीज आपको ख्याल लगना होगा, पानी का एकदम ख्याल लगना होगा 15-20 cm दूरी पर रखना चाहिए कतार से कतार की दूरी आप 20-30 cm भी रख सकते हैं लेकिन 15-20 cm की दूरी बहुत अच्छा लगता है और बीज क्या बात करें तो 2-3 cm गहरी भुआई करना चाहिए और पूर में बीजो 3 ग्राम मेन का जोब और कर्बन डाजीम परती किलो 20 के दर से उपचारीत कर देना चाहिए और फूरी खेत को उच्छी तरह से आकार दे देना चाहिए और सिचाई करने के सुभधा रखना चाहिए बरसा रितु में जल भराव से बचाओ के लिए क्यारी या नुमा बनाना चाहिए अभी तो क्यारी बीना क्यारी कहीं बनाईए क्योंकि गिरिस्म कालीन वाला जो होता है क्यारी पे लगाने वाला ये होता है जो वो बरसा रितु में काम करता है लेकिन अभी भी लगाईएगा तो बहुत अच्छा काम करेगा जो हाफ अगर पानी भरना होगा तो हाफ भर दीजेगा लेकिन आपको ये भिंडी जो है अभी तो अब बिहार में ठंडा थोरा कम रहा है अगर बिहार में अगर ऐसा ठंडा रहा तो चार पान दिन में खेत इंडियाने लगेगा जो जनबरी वाले लगाने रहेंगे उन्हें फायदा मिल जाएगा और सिचाई की बात करें तो 10 से 12 दिन पर मार्च में सिताई करना होगा और 7 से 8 दिन में अपरिल में करना होगा और इसका एक प्लांट से दूसरे प्लांट की दूरी 3 से 4 सेंटीमीटर रखें वह हम इसलिए कह रहे हैं 3-4 सेंटीमीटर रखें अगर हाईबरीड बज़ लगा रहे हैं जो तीन से 4 सेंटीमीटर भी ये होगा थोड़ा थोड़ा जगर रहेगा तो उसके पत्ता से च्छाया बना रहेगा और च्छाया बना रहेगा तो वास्पीarta नही amiga पानी औ और 10 से 12 kang पर टीक्टेर के दर से बीज लगता है तो आप एक तरह से चलमज च利ए 5 kang पर टी एकर के हिसाब से बीज लगेगा संकर किस्म का बीज है तो आपको 2-3 kang लगेगा 2-3 kang में आराम से हो जाता है इसलिए 3 kang हम कह रहा हैं संकर किस्म का यही लेकिन एकर में आप हम बता रहे हैं हेक्टेर में तो 5 kg परती हेक्टेर के दर से संकर किस्म का लोग लगाते हैं लेकिन थोड़ाई इसलिए ज्यादा लगेगा संकर किस्म का भी लिजेगा जैसे कोई कमपनी BNR हो गया सिंजेंटा हो गया नामधारी हो गया और आपको बहुत साब कमपनी आ गया है मार्केट में वो कोई भी कमपनी का आप अच्छा बीज लेकर बहुत सारा भेराईटी आता है लेकिन आप गिरिस्म कालीम बाला जो होता है वो लोग Bref कालीम बाला लगाईए गा मतलब ऐसे तो सभी भी तीन स्छान लगता है लेकिन उसमें कुछ आता है जो आपके छेतर में अच्छा मार्केट पक्रया हुआ हो ऐसे कुछ में काटा बला होता है काटा बला आप नहीं लगा है क्योंकि आप किसान से अपना छेतर में पता लगा लिजेगा कौन सा सबसे ज़्यादा बिखता है इसमें जो आता है बी एनार बाला होता है छोटा छोटा जो आता है ये भिंडी वो बाला खुब अच्छा तरह से बिखता है ऐसे तो कोई कमपनी का आप लीजेगा बहुत अच्छा बीज आने लगा है और आजकल तो रेड मतलब भिंडी का भी खुम मांग है और सी चाई की बात करें तो दस से बारे दिन पर तो आराम से करना होगा और बीज बीजो चार की बात करें तो आपको बीज तो ही के जील लगाई है परतियेकर के दर से और अच्छा बीज लगाई है और आपका बीज का बात करें तो बीज आपको 30% लेस में कोई भी आप मार्केर से या अब ओनलाइन मांग वालीजे अब तो ओनलाइन भी खोब अच्छा चलने लगा है ओनलाइन में यह नहीं रहेगा जो कंपनी वाले अपने खुद बेशते हैं बहुत सारे मार्केट प्लेस पे बेशते हैं और ग्रिस कालीन भिंडी की बुवाई कतार से कतार 25 से 30 सेंटीमीट रखिए और 2-3 सेंटीमीटर पेर से पेर की दूरी रखिए पोशन परबंधन की बात करें तो बुवाई से बुर्व अरहाई सो से 300 कुंटल सराहुआ गोवर की खाद अगर आपके पास अगर मुर्गी का खाद है तो आप 200 की कुंटल ही मतलब आप मुर्गी का खाद दीज ज्यादा देने से खराब हो जाता है 200 अगर कह रहे हैं तो 200 से कम 500 ही दीजिए कुंटल सराहुआ मतलब मुर्गी का खाद अगर मुर्गे क्या नहीं मिला है तो गोवर का खाद दे सकते हैं और तत्तो की बात करें तो नाइट्रोजन सल्फूरिक सल्प एससपी और पोटास दीजिए 60 किलोगराम नाइट्रोजन दीजिए 30 किलोगराम एससपी दीजिए और 50 किलोगराम पोटास दीजिए देखिए आपका परती एकर में इसका आधा मातरा अभी दे दे और आधा मातरा 30 से 40 दिन अंतराल पे दे दीजिए और आप जयविक खाद देने लगाना चात घर के लिए तो जैविक थोड़ा दूर कर लिजे लेकिन एक बारा जैविक से जैविक आप जाईएगा तो बहुत ज्यादा घाटा में चले जाईएगा और तुराई की उपज की बात करें तो किस्म गुनवात्ता के अंसार 45-55 दिन पर आपका तुराई पहला चालू हो एक फरवरी अभी खेत की जुताई आराम से करवाद दे और खाधूद दे के अच्छी तरह से खेत की जुताई करवाद दे तीन-चार रोटाबेटर हरो सबस्ट्री से जुताई करवाद दीजेगा बहुत अच्छा हो जाएगा और उसके बाद उस पे गुवाई करें स्प्रिंग लर के सारे देना चाथे तो स्प्रिंगिलर दे सकते हैं लेकिन अभी काम नहीं करेगा अब ऐसे पानी ऑर और बहुत अच्छा काम करेंगा सक्षकाभाएगा मैरे वीडियो को लाइख स्ब्सक्राइब स्यर कर दिया